कई लोग करते हैं गुरुजी कि आप दूद चड़ाना जरूरी है संकर पर कई लोग करते हैं गुरुजी कि दई चड़ाना जरूरी है संकर पर शह चड़ाना जरूरी है घर चड़ाना जरूरी है शकर चड़ाना जरूरी है शिव महापुरान की कथा कहती है पाथ चीजे शंकर भगवान पर चड़ती है दूद अर्थाथ घर में लच्छमी की ब्रधी करता है इसलिए चड़ाया है दही शंकर भगवान पर इसलिए चड़ाते हैं क्योंकि यह परिवार को जोड़ता है जिसके परिवार में कलेश जादा होता है जिसके परिवार का परिवार में आपस में तकरार जादा होता है उसको दही जोड़ता है शाहद घर में चिर्चिड प्रवत्ती को समाप्त करता है घी रोग को समाप्त करता है शकर मिष्ठान घर में यदी लच्मी आकर जा रही हो तो मिश्ठान समर्पित किया जाता इसलिए पंचामर्तिस्नान का भाव शुमापुरान करते हैं पंचामर्तिस्नान का भगवान इसलिए पाचीजे शंकर को समर्पित हैं दोध, दही, गरत, शहद, शकर, अर्थात, मिश्ठान शकर से मूलता है या शुमापुरण में शकर नहीं लिखी है मिश्ठान अब लोग सकर पीस का रविशे करते हैं परन्तो मिश्ठान आर्थाथ गाय के दूद से निरमित कोई मिठाई और उस मिठाई से भदवान संकर का विशे अब लोग भले सकर रखने लगे संकर जी के अभी सेख में पर यह यह सकर नहीं लिखा है यह मिश्ठान हमारे यह साहज भासा में कहते तो उसको खाण और थाथ मिठा शुमापुरान की कथा करती है दरपन इतना बड़ा ले लो बंदर वाला अगर दरपन वाली नहीं तो इतना बड़ा दरपन लो हनमान जी के मंदर में जाकर क्योंकि हनमान संकर का ही उता रहे हनमान जी के मंदर में जाकर हनमान जी के उल्टे पाउं का थोड़ा सा सिंदूर चरण का थोड़ा सा सिंदूर एक कागज में लेकर आजाई और हनमान जी के छोटे भाई हनमान जी छे भाई हैं उसमें गतीमान हनमान जी के छोटे भाई गतीमान का नाम लेकर उस दरपन पर सिंदूर से त्रिशूल बना दो उस दरपन को घर के बाहर की ओर ऐसे बाहर की ओर मुख करकर दरपन को घर के बाहर या दरवाजे पर बिल्डिंग पर उपर जाली में फृरंट में कहीं पर उसको लगा देते केवल शंकर का इस्तमर्ण करकर गतीमान का नाम लेकर हनमान के उल्टे पाउंता सिंदूर का त्रिशूल बनाकर जो दरपन को लगा देता है आपको एक महीने के अंदर अंतर मालूम पड़ जाएगा कि पिछले जो महीने निकले हैं उस महीने का अंदाजा लगाना कि घर में लोग गिते बिमार कड़ते थे और इस धरपन को लगाने के बाद बिमारी कम हुई एन नहीं, नहीं हो कम तो थंड़ा कर देना, क्या जा रहा है पर करके जरूर देखना विश्वास रख कर करोगे, भगवान शिव का अनुमोदन करकर भगवान शंकर पर विश्वास रख क परोगे तो भीमारी घेर नहीं सी अकालमृतियों वो मरे जो काम करे चंडाल पा प्रिय नहीं संकर को जितना बेल प्रिय नहीं संकर को जितना शमी प्रिय नहीं शंकर को जितना दूद तही ब्रिय नहीं शंकर को अगर कुछ प्रिय है तो सक्त्य प्रिय है सक्त्यम शिवम सुन्दर इसलिए हमारे यहां सास्त्र कता है ब्रह्मा जी केथी के फूल को लेकर आए उसने जूड बोला ब्रह्मा जी गाय को लेकर आए शंकर भगवान के सम्मक में जुड़ बोला ब्रह्मा स्वयम जुड़ बोले तो सिर्कटा कर्मनाशन नदी परकट हुई और शिव महापुरान की कता कति ये शंकर को सत्यप्री है अगर जुड़ बोला है इसलिए शिव महापुरान का इसपश्टी करन की आजाए बंडन की आजाए तो पहले के समय में आदालत नहीं होती थी पहले के समय में पंचायत नहीं हो सकती थी पहले के समय में कोई सभाय नहीं होती थी पहले के समय में कोई निननायत मंडल नहीं होता था पहले के समय में केवल एक निन्य होता था गाउं के लोग ले जाकर संकर के मंदर में खड़ा कर दे थे और कहते दो उठा गंगा जली और कहते तुन्हें ऐसा नहीं किया गंगा जली उठा कर कहते कि तुन्हें ऐसा नहीं करा क्यों गंगाजली उड़वाते थे क्योंकि लोगों ने शिव महापुरान सुन रखी थी शिव महापुरान में शिरिवेद व्यासजी बंडन करते हैं कि संकर के मंदर में संकर के ओतले पर संकर के मंदर के अंदर शिव की चोखट पर शंकर के अनुमोधन में शिव महापुरान के अंतरगत शंकर के अनुमोधन में शिव मंदर में शिव चोखट पर अगर कोई भूल से भी जूट बोल देता है तो उसकी जिंदगी नरक जेसी निकलती है महाराज इसलिए कहते तो उठा गंगा जली और केज़े तुने समय बोल दे आपके भी जीवन में अगर किसी को कश्ट है फिर निवेदन करूँगा मंदर में अगरबत्ती भले मत लगाओ मंदर में भीक भले मत जलाओ मंदर में पेडा भले मत चड़ाओ अगर आपके महले में आपके पडोस में आपके परिवार में आपके नजदियक में अगर कोई दुखी है कश्ट में है उसको यदि प्रेम उसकी बानी भी बोल ली है एक रोटी भी प्रेम की खिला दी किसी के चेहरे पर इसमाईल ला दी तो मंदर में दिया जलाने के बराबर है साथ मंदर में दीप चलाने के लिए सबस्च्राइब करें हमारा चेनल बेलपत्र भगवान मता पार्वती के अश्रू से है रुद्राप्च भगवान शंकर के अश्रू से है शमी पत्र, उमाद और महिस्चर भगवान शंकर के विग्रह के सुक से जो जल प्रगट हुआ है उस जल से शमी की उत्पत्ती है महाराज़ दोनों के मिलाज़ से जैसे एक मुखी से लेकर चुधा मुखी तक रुद्राक्ष होते हैं आप पहले भी कथा में कहा एक मुखी से लेकर चोदा मुखी तर रुद्राक्ष होते हैं सभी रुद्राक्ष का अपना एक मंत्र होता है अपनी एक साधना होती है जिसके अनुसार रुद्राक्ष काम करता है एक मुखी रुद्राक्ष लच्णी की वर्धी के लिए होता है कभी मुका मिले तो एक मुखी रुद्राक्जे का दर्शन करना, पर एक मुखी रुद्राक्जे जितना छोटे से छोटा होता है, उतना सुक्क दे. एक मुखी रुद्राक्ष लच्मी की भृत्धी के लिए होता है कारे सिध्धी के लिए होता है कोई भीकारी से भीकारी गरीबड़े से गरीबड़ा भी अगर धानन कर ले उसके घर में एक मुखी रुद्राक्ष कर प्रविश कर जाए तो सुक का नुभाव करा देता है संपदा का नुभाव कराता है सरसुती का भाव करगट करता है बेभाव का भाव देता है एक मुखी रुद्राज का मंत्र है ओम हीम नमा ओम हीम नमा ये लच्छमी के लिए होता है मारा दो मुखी रुद्राज बांधा को हरता है कोई तकलीप हा रही है कोई प्रसास्निक कारे है कोई काम नहीं हो रहा फाइल आगे नहीं बढ़ रही बहुत तकलीप हा रही है तो दो मुखी रुद्राक्ष जो ब्यक्ती धारन करता है उसका कारे सफल होता है दो मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम नमहा रोद दो मुखी रुद्राक्ष का शिव महापुराण में जो मंत्र दिया है ओम नमहा विदेश्वर सही था कि अंतरगत शिव महापुराण में रुद्राक्ष के चौदा मुख्य रुद्राक्षे के मंत्र दिये हूँ आप शुमाहपुराण नहीं पढ़ सकते तो मंत्र लिखे ले दो मुख्य रुद्राक्षे का मंत्र ओम्नमहा तीन मुख्य रुद्राक्ष विद्या प्राप्ति के लिए होता है केसा भी अनपड से अनपड ब्यक्ती हो जिसको विद्या में रुची ना हो पढ़ी में पा रहा हो चितवृत्ती ही ना लग रही हो मन ही ना लग रहा हो पर सिंट कम से कम होते जा रहे हो तीन मुखी रुद्राक्ष उस बच्चे के गले में लाल धागे में डाल दीजिए नहीं डाल सकते तो बच्चे के कमरे में जहां वो पढ़ता है विद्याध्यन करता है उसके कमरे में लगा दीजिए तीन मुखी रुद्राट्च का मंत रहे ओम स्री सबस्क्राइब करें किसी बच्चे की लड़के की या लड़की का या मंगल विवा नहीं हो रहा हो या शादी नहीं हो रही हो अथक प्रयास अतने कर लिया और उसका मंगल विवा नहीं हो रहा है आम का जो पत्ते होते हैं आम का जो पत्ता होता है आम का जो पल्लव होता है उस आम के पत्ते पर हल यो स्चिक कि बनेंगे एक हलिखा गार्ल्दीं का ऑक सिंदुर वम रखतिक ऐसे घौक सावाम, महाराज के लिजा रखता है मात्र 5,5 गया सार महां नहीं घौक साथ तिन एक गार्ञव लड़्य के है आ जसका भी वहान नहीं ओट